बाबा सिद्दीकी जैसा करेंगे हाल, सीएम योगी को धमकी मिली है। महाराष्ट्र की मुंबई पुलिस को शनिवार शाम को एक धमकी भरा संदेश मिला, जिसमें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का नाम लिया गया। इस संदेश में सीएम योगी को जान से मारने की धमकी दी गई, जिससे सुरक्षा एजेंसियों में हड़कंप मच गया। इस धमकी भरे मैसेज में कहा गया कि अगर योगी आदित्यनाथ ने 10 दिन में इस्तीफा नहीं दिया तो उनका हाल बाबा सिद्दीकी जैसे किया जाएगा। बता दें कि मुंबई ट्रैफिक कंट्रोल पुलिस को यह धमकी भरा मैसेज एक अज्ञात नंबर से आया है। बता दें कि जल्द ही योगी आदित्यनाथ की कई सभाएं मुंबई में होने वाली हैं। महाराष्ट्र चुनाव को लेकर योगी आदित्यनाथ मुंबई जाने वाले हैं। ऐसे में यह धमकी भरा संदेश मिलने के बाद महाराष्ट्र पुलिस तुरंत सक्रिय हो गई है और धमकी देने वाले व्यक्ति की पहचान और गिरफ्तारी के लिए सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। पुलिस ने इस मामले की गंभीरता को देखते हुए सुरक्षा इंतजाम को बढ़ा दिया है। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि इस तरह की धमकियां राजनीतिक अस्थिरता को जन्म दे सकती है और यह घटना राजनीतिक हलकों में चिंता का विषय बन गई है। सुरक्षा बलों ने निर्णय लिया कि वो सभी आवश्यक कदम उठाएंगे ताकि किसी भी प्रकार की अनहोनी से बचा जा सके। धमकी की जांच में जुटी पुलिस ने बताया कि संदेश में यह साफ नहीं किया गया कि धमकी देने वाला व्यक्ति कौन है, लेकिन जिस प्रकार से सीएम योगी का नाम लिया गया है उससे सुरक्षा चिंताएं जरूर बढ़ गई हैं। इस प्रकार की घटनाएं अक्सर राजनीतिक गतिविधियों के दौरान होती हैं, लेकिन जब एक प्रमुख नेता का नाम लिया जाता है तो स्थिति काफी गंभीर हो जाती है। योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं और उनकी पहचान एक मजबूत नेता के रूप में है, जो अपने कार्यकाल में कई विवादास्पद निर्णयों के लिए जाने जाते रहे हैं। सुरक्षा एजेंसियों ने इस मामले की गंभीरता को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री की सुरक्षा को और ज्यादा सख्त करने का निर्णय ले लिया है। इसके अलावा ये भी सुनिश्चित किया जा रहा है कि मुंबई और अन्य महत्वपूर्ण स्थानों पर सुरक्षा बलों की संख्या बढ़ाई जाए ताकि किसी भी संभावित खतरे का सामना किया जा सके। इस घटना के बाद विपक्षी दलों ने भी अपनी चिंताएं व्यक्त की हैं। राजनीतिक नेताओं का मानना है कि ऐसी धमकियां लोकतंत्र के लिए खतरा है और इसे हल्के में नहीं लिया जाना चाहिए। वहीं महाराष्ट्र पुलिस ने आश्वासन दिया कि किसी भी प्रकार की स्थिति को नियंत्रण में रखने के लिए सभी आवश्यक कदम उठाए जाएंगे।